सुपरस्टार सलमान खान के घर पर फायरिंग मामले में नया अपडेट आया है। पुलिस के हाथ जहां हथियार सप्लाई करने वाले लोग लग गए हैं, वहीं दूसरी तरफ दोनों आरोपी शूटर्स की पुलिस रिमांड 4 दिन बढ़ा दी गई है। बता दें कि गुरुवार को दोनों आरोपी विक्की गुप्ता और सागर पाल की पुलिस कस्टडी समाप्त हो रही थी, जिसके बाद दोनों को कोर्ट में पेश किया गया। सुनवाई के बाद कोर्ट ने दोनों की रिमांड अवधि यानी ड्यूरेशन 4 दिन बढ़ाकर 29 अप्रैल तक कर दी है। पुलिस ने इस दौरान कोर्ट को बताया कि शूटर्स के पास वारदात के वक्त 40 गोलियां थी। क्राइम ब्रांच ने अब तक केस में बतौर गवाह 9 लोगों का बयान दर्ज किया है। वहीं दोनों आरोपियों के पास से जो मोबाइल बरामद हुआ उससे कुछ बेहद अहम सुराग हाथ लगे हैं। वहीं दूसरी तरफ गोलीबारी के सिलसिले में मुंबई पुलिस ने गुरुवार को पंजाब से 2 लोगों को और गिरफ्तार किया है। साथ ही मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। दरअसल मुंबई में सलमान खान के घर के बाहर हाल ही में हुई गोलीबारी के सिलसिले में मुंबई पुलिस के हत्थे पंजाब में रहने वाले 2 लोग चढ़ गए हैं। एक अधिकारी ने बताया है कि सुभाष चंद्र जो 37 साल का है और अनुज थापन जो 23 साल का है, उन्होंने 15 मार्च को शूटरों को हथियार और कारतूस अवेलेबल करवाए थे। माना जा रहा है कि इन दोनों ही सप्लायर से पुलिस को कई अहम बातों के जवाब और असली मास्टरमाइंड तक जाने के सबूत मिल सकते हैं, जिसके बेसिस पर आगे की पूरी कार्यवाही की जाने वाली है। बताते चले कि क्राइम ब्रांच ने कोर्ट को बताया कि रविवार 14 अप्रैल की सुबह गैलेक्सी अपार्टमेंट पर फायरिंग के लिए पूरी प्लानिंग की गई थी। आरोपी विकी और सागर वहां कई दिनों की रैकी के बाद बाइक से पहुंचे थे। उन्होंने दनादन 4 से 5 गोलियां दागी और फरार हो गए। मुंबई से भागकर ये दोनों गुजरात के कच्छ पहुंचे और इस बीच उन्होंने एक ही दिन में 3 बार कपड़े बदले। पहचान होने से बचने के लिए विक्की और सागर ने गोलीबारी के ठीक बाद बाइक को बांद्रा में चर्च के पास लवारिस छोड़ा और पहली बार यहीं पर कपड़े बदले। इसके बाद उन्होंने सांताक्रूज इलाके में कपड़े बदले और फिर सूरत में उन्होंने अपना हुलिया बदलने की पूरी कोशिश की, हालांकि वो कामयाब नहीं हो पाए। बता दें कि अब तक की पूछताछ और बयानों में कुछ अहम सुराग हाथ लगे हैं। शूटर्स ने वारदात को अंजाम देने के लिए जहां से हेलमेट खरीदे थे, वहां का सीसीटीवी फुटेज सबूत के तौर पर बरामद कर लिया गया है।
बॉलीवुड की latest news, gossip, film reviews, song reviews के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल crazy 4 Bollywood को। And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चैनल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएं।